Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी पेपर फाइव सेमेस्टर थर्ड का, उसका मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगी। पहले तो मैं आपको सिलेबस में बताऊंगी कौन सा क्वेश्चन शॉर्ट में पूछा जाता है, कौन सा लॉन्ग में पूछा जाता है। फिर मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दिखाऊंगी, उसके बाद मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगी। तो लास्ट तक देखिएगा। क्या होता है, ये जो जितने भी बायोमोलिक्यूल्स आपको दिखाई दे रहे हैं पेपर फाइव में, एमिनो एसिड, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, मतलब ज़्यादातर ये तीन जो होता है ना, एमिनो एसिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट, ये तीनों एग्जाम में हमेशा लॉन्ग में पूछा जाता है। और क्या होता है ना कि अगर ये आ चुका होता है तो दोबारा नहीं पूछता। जैसे प्रोटीन ज़्यादातर एग्जाम में पूछा ही जाता है, जिसका इसका रामचंद्रन एक प्लॉट है, मतलब एक टॉपिक है, ये वो पूछा जाता है शॉर्ट नोट में। उसके बाद लिपिड हो गया, ये ज़्यादातर शॉर्ट नोट में या फिर इसका होता है ना कि ये लॉन्ग में पूछा जाता है लेकिन उतना भी नहीं पूछा जाता है। विटामिन भी शॉर्ट नोट में ज़्यादातर पूछने पूछा जाता है। उसके बाद ये इंजाइम है, एंजाइम में नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन और इसका मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन, ये आपका लॉन्ग में पूछा जाता है। लेकिन फैक्टर इफेक्टिव एंजाइम एक्टिविटी और कॉन्सेप्ट को एंजाइम, ये सब शॉर्ट नोट में पूछा जाता है। उसके बाद है nucleic acid, component of nucleic acid short topic है। न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोटाइड्स, ये भी शॉर्ट नोट का टॉपिक है। लेकिन टाइप्स ऑफ न्यूक्लिक एसिड जैसे वाटसन क्रिक मॉडल लॉन्ग में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। टाइप्स ऑफ आरएनए भी लॉन्ग में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। लेकिन इसका सबसे अच्छा टॉपिक है ना कि इसमें एमआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए, इसमें से कोई भी एक आरएनए का टाइप जो है वो शॉर्ट नोट में पूछ सकता है, तो आरएनए एकदम कीजिएगा। और उसके बाद क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, इसमें क्या होता है जो ग्लाइकोलिसिस ये, ये शॉर्ट नोट में पूछा जाता है या फिर लॉन्ग में, सॉरी ग्लाइकोलिसिस लॉन्ग में पूछा जाता है। और उसके बाद क्रेब्स साइकिल, ग्लाइकोजेनेसिस, ये सब शॉर्ट नोट का टॉपिक है, लेकिन क्रेब्स साइकिल कभी कभार लॉन्ग में भी पूछा जाता है। उसके बाद beta oxidation of fatty acid, ये भी लॉन्ग में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। लेकिन ये जो एक तरह से बोल सकते हैं ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनोलाइसिस, ग्लूकोजेनेसिस, ये सब शॉर्ट नोट का टॉपिक है। ये आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। पहले तो आपका पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन एमसीक्यू होगा या फिर शॉर्ट नोट भी पूछ सकता है। जैसे शॉर्ट नोट में पूछा गया है, शॉर्ट नोट टाइप क्वेश्चन में रामचंद्रन प्लॉट, मैं बोली ना कि प्रोटीन में एक टॉपिक आता है रामचंद्रन प्लॉट, वो आपका शॉर्ट नोट में पूछा जाता है। उसके बाद सिग्निफिकेंस ऑफ बायोमोलिक्यूल्स, बायोमोलिक्यूल्स क्या होता है उसका लिख दीजिएगा, उसमें भी आपको मार्क्स मिल जाएगा। एमिनो एसिड, प्रोटीन, सबका क्लासिफिकेशन दिया था अगले साल, कार्बोहाइड्रेट, एंजाइम्स। उसके बाद ग्रुप टू में पूछा गया था what is DNA, its structure, explain its glycolysis, explain about Krebs cycle और बीटा ऑक्सीडेशन इन डिटेल्स। इतना जो नौ क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू से लेके उसमें बस आपको कितना बनाना है, थ्री या फोर, क्वेश्चन थ्री बनाना है।
इसमें होता है ना कि कोई भी सिलेबस का दो या दो यूनिट बहुत अच्छा से कर लीजिए, आपका मतलब होता है ना लॉन्ग में मिल ही जाएगा, क्योंकि इतना ऑप्शन में रहता है। प्लस आप हमेशा एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन पहले बनाएं, क्वेश्चन बिल्कुल ना छोड़े कोई भी, सबसे लास्ट में एमसीक्यू बनाएं पंद्रह मिनट में। उसके बाद सबसे पहले तो लॉन्ग ही बनाएं। और जैसे मैं एक मतलब वीडियो में लिखती हूँ, टॉपिक का हेडलाइन लिखती हूँ, उस इंट्रोडक्शन लिखती हूँ, उसका जो कंटेंट जैसे मैं लिखती हूँ बस उसी तरह एग्जाम में लिखिएगा। और फिगर का फिगर जो है वो पिंक कलर से बनाइएगा, रेड पेन का यूज़ नहीं कीजिएगा। इस साल का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है पेपर फाइव का, तो शॉर्ट नोट में क्या पढ़िएगा, तो टाइप्स ऑफ प्रोटीन क्या होता है, जितने भी biomolecules, amino acid, protein, carbohydrate, lipid, ये सब का शॉर्ट नोट लिख दीजिएगा कि वो होता क्या है, एटलीस्ट नॉलेज रखिएगा। Ramachandran plot, coenzyme, nucleoside, nucleotides, glycogenolysis, glucogenesis, component of nucleic acid, general properties of enzyme, carbohydrate, ये आपका शॉर्ट नोट का टॉपिक है। जो भी अपलोड नहीं है मैं वो दे दूंगी। उसके बाद लॉन्ग में इस बार क्या आएगा, तो वाटसन एंड क्रिक मॉडल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Nomenclature and classification of enzyme mechanism, ये बहुत मैकेनिज्म पूछ सकता है क्योंकि मैकेनिज्म पूछा नहीं गया था, और क्लासिफिकेशन भी, दोनों अलग टॉपिक है लेकिन मैकेनिज्म भी इंपॉर्टेंट है इसीलिए साथ में लिख दी हूँ। उसके बाद टाइप्स ऑफ आरएनए, ये तीन जरूर कीजिएगा। उसके बाद लिपिड और एमिनो एसिड को एक्स्ट्रा में करके जाइएगा कि बाई चांस अगर ये तीन टॉपिक में ना मिले तो या तो लिपिड या फिर एमिनो एसिड आपका आ सकता है।